Hello friends, welcome to Designer Junction. मैं सचिन आज लेकर आ गया हूँ फिर से एक नया tips and tricks का क्लास। तो आज के क्लास में हम सीखेंगे how to fix the starting और loading problem in 3ds Max. 3ds Max में Starting और Loading Problem जो होता है, आप कभी भी 3ds Max open करते हो तो जो भी आपको Starting और लोडिंग होने में, स्टार्ट होने में 3ds Max को लोड होने में आपके फाइल को काफ़ी प्रॉब्लम होता है, काफ़ी कभी-कभी टाइम ले लेता है। तो उसका रीज़न क्या होता है, क्यों ऐसा होता है, क्यों आपका 3ds Max में आपका ओपन होने में टाइम ले लेता है, ठीक है, जो फाइल है उसको लोड होने में थोड़ा टाइम लेता है, प्रॉब्लम होता है कभी-कभी। तो इस चीज़ को आज के क्लास में हम, आज के tips and tricks के क्लास में इसी चीज़ को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो जब भी आप 3ds Max open करते हो एंड जो टाइम लेता है उसी को लेके सबसे पहला जो आप काम करोगे, आपको करना है कि यहाँ आपको यूजर्स सी में जाना है, आपको सी ड्राइव में, यहाँ यूजर सी ड्राइव के अंदर यूजर में यहाँ पे सचिन कुमार जिस नाम से भी आप यूजर आईडी बना रखे होगे उसके अंदर जाना है। एंड then यहाँ पे आपको ऐप डाटा में जाना है, देन लोकल के अंदर जाना है, देन यहाँ पे ऑटोडेस्क के अंदर जाना है, देन यहाँ 3ds Max के अंदर जाना है। और यहाँ पे जो भी आप अलग-अलग वर्जन्स रखे हो, हालांकि ये मैंने इंस्टॉल किए थे, अब तो हटा भी दिया हूँ, बट अभी फिलहाल मुझे 21 का आपको बताना है किसी भी, अब मान लो मुझे 2021 का, तो आप यहाँ से ऐसा कुछ डिलीट कर दोगे, जिसमें जो भी मैक्स आपको ओपन होने में प्रॉब्लम है उसे डिलीट कर दोगे। यहाँ से आप यहाँ से ऐसा कुछ डिलीट करने के बाद इसे कर दोगे क्लोज। क्लोज करने के बाद जो भी, जैसा कि ये अब इक्कीस है, मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा और जब मैं स्टार्ट करूंगा तो जो ये टाइम लेने में प्रॉब्लम कर रहा था यहाँ पे, अब ये प्रॉब्लम नहीं करेगा और काफी जल्दी स्टार्ट होगा आपका। और इसके बाद यहाँ पे जब आप स्टार्ट करोगे तो एक और नया कुछ होगा, वो ये होगा कि आप जो भी मैक्स में ओपन करने के बाद जो भी आप सेटिंग्स में चेंज या जो भी, एक नया fresh 3ds Max open होकर के आएगा आपका। जैसे आप Starting में इंस्टॉल करते हो उस तरह से आपका सब कुछ ओपन होके आएगा। तो अभी मैं दिखा देता हूँ आपको, अभी आप देख सकते हो ये सब कुछ, देखिए ये वीरे का जो टूल्स है ये सब यहाँ मैं सेट कर रखा था, सब अलग से आया है जैसा कि आपका Starting में आता है, या बाकी चीजें भी यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग्स चेंज हो गई होगी जो कि मुझे फिर से करना पड़ेगा। तो लेकिन ये जो, जो भी प्रॉब्लम था आपका, अभी मैं इसे यहाँ डाल दूँ, इन चीज़ों को मैं नहीं रखता हूँ, ये सब था भी नहीं अभी मैक्स पे, तो ये सब हटा दूँ, तो ये सब चीज़ें होंगी, वहाँ से आप डिलीट करोगे। लेकिन हाँ, जो मैक्स का प्रॉब्लम है, जो आपका फाइल जो ओपन होने में जो टाइम ले रहा था बहुत ज़्यादा, वो सब चीज़ें आपको सॉल्व हो जाएंगी। एंड यहाँ से आपको जैसे कि ये सब आप देख सकते हो काफ़ी कुछ चेंज हो, हो गया है, एकदम नया जैसा आप इंस्टॉल करते हो वैसा कुछ आ जाएगा। चलिए इस पे अभी टाइम नहीं वेस्ट करते हुए एक और चीज़, एक तो जो मैंने तरीका बताया कि आप कैसे अपने, दूसरा थ्री डी फाइल, एक जैसे आप फाइल ओपन करते हो तो आप फाइल को सेव कैसे करोगे, एक उसमें भी कुछ चीज़ें छुपी होती हैं कि अभी जैसे मैं ये अपना फाइल एक ओपन करता हूँ और इसे बंद कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। चलिए नया, क्योंकि मैंने नया फ्रेश फिर से ओपन कर दिया है। तो ये मेरा एक जो मैं सीन अभी जो इंटीरियर की क्लासेस ले रहा हूँ उसी का फाइनल अभी तक का जो लेटेस्ट फाइल है वो मैं ओपन कर रहा हूँ। तो ऐसा कुछ आपका जैसे ही फाइल ओपन हो जाएगा। दूसरा अभी जैसे कि मेरा ये फाइल ओपन हो चुका है, मैं भी कभी-कभी भूल जाता हूँ, लेकिन आपको मैं बताना चाहूँगा जब भी, जैसा कि अभी मैं इस फाइल को सेव करना है आपको, तो कभी भी F3 करके और इस तरह से आप लाइंस में ड्रॉ करके, ठीक है, पॉलीगन्स में आप सेव ना करें, इस तरह से F3 क्लिक करके और अभी जो आपको व्यू पोर्ट पे दिख रहा है कोशिश करें कि आपके सारे व्यू पोर्ट पे, जैसे यहाँ भी है F3 कर दूं मैं, और देन इस तरह से आपका करने के बाद जो अभी आप देख रहे हो, देन आप फाइल को सेव किया करो। यहाँ से मैं जाऊं और इसे ऐसा कुछ क्लिक कर दूं सेव पे, तो सेव आप तभी करो, इस तरह से करने के बाद करो। जब भी आप F4, F3, इस तरह से आप फाइल्स आपका सीन दिख रहा होता है और तो इस चीज को लोड होने में आपका काफी टाइम लेता है। जब आपका फाइल इस तरह से आप पॉली में करके जब आपका पूरा सीन दिख रहा है इस तरह से आप करके करते हो तो फाइल को लोड होने में यहाँ से भी प्रॉब्लम होता है। हमेशा F3 करके आप अपने लाइंस में इस तरह से फाइल्स को सेव किया करो। अब ये फाइल जब सेव हो जाएगा तो फिर इसे ओपन होने में उतना टाइम नहीं लेगा जितना मैं अगर F4 करके और सेव करके करूँ, फाइल को ओपन करूँ तो। तो और अगर इस तरह से आप F4 करके F3 और F4 करके ये पूरा लाइंस पॉलीगन्स आपके मेश पे सब कुछ दिख रहा है, देन अगर सेव करते हो तो और ज़्यादा टाइम लेता है। तो ये पूरा फाइल ये प्रूफ मतलब मैं खुद से करके देख रखा हूँ, सारा कुछ चेक कर रखा हूँ, तो इसीलिए मैं एडवाइस दूंगा कि आप हमेशा ऐसा कुछ करने के बाद आप अपने फाइल को सेव किया करो, इससे भी आपका काफ़ी टाइम बचेगा और जब आप फाइल ओपन करोगे तो बहुत जल्दी ओपन होगा। और दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए, जब भी आपको फाइल आपको कभी भी प्रॉब्लम हो ओपन होने में तो ये सब चीज़ें आप करें। तो अगर अच्छा लगा है टिप्स, अगर आज का अच्छा लगा तो लाइक कर लीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए कि वो सीख सके, उनको भी ये चीज़ें मालूम हो सके। एंड नेक्स्ट फिर नेक्स्ट tips and tricks के क्लास में मिलते हैं।
संडे को लाइव क्लास में भी मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। कोई भी क्वेरी है कमेंट कीजिए, कुछ भी पूछना है, चाहे लाइव क्लास के रिगार्डिंग या कुछ भी आपका कोई भी क्वेरी रह रहा है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। Thank you.